क्या देखा आपने इस संदर्भ में, एक के बाद आ रही दूसरी लहरों में किस तरीके के पॉपुलेशन को यह वायरस पकड़ रहा है और उसमें क्या पैरामीटर अहम होता है? ये कि जो संक्रमित हो चुके हैं उनके अंदर इम्यूनिटी डेवलप हो चुकी है, लिहाजा जो बच गए हैं उनकी तरफ अटैक होगा, या ये कि वो कितने बार म्यूटेट हो चुका है और अब अब इम्यून सिस्टम को कितना डॉज दे सकता है और पकड़ सकता है लोगों को?
देखिए, आपने बहुत अहम सवाल पूछा है। इसमें <clears throat> काफ़ी जानकारी जो है कोरोना वायरस की है, कोविड की है, अपने को first wave, second wave, third wave, जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा है वैसे वैसे हम उसके बारे में ज़्यादा जानकारी पा रहे हैं। जो फर्स्ट वेव में जो यू के का अनुभव था वो काफ़ी उन्होंने उससे सीखा, लेकिन उसके बाद भी साइंटिस्ट ने जो सेकेंड वेव प्रेडिक्ट की थी उसके बाद भी वो वेल प्रिपेयर्ड नहीं थे। बिफोर क्रिसमस उन्होंने पूरा जो लॉकडाउन खोल दिया था, अलाउ किया था लोगों को मिक्सअप करने के लिए, और उस कारण से फिर जो नंबर ऑफ़ केसेस उनके जो आए थे वो अनएक्सपेक्टेड थे और डेथ रेट काफ़ी हाई गई। <clears throat> तो उन्होंने जो सेकेंड वेव से जो सीखा वो हमारे देश के लिए काफ़ी एक बेसलाइन हो सकता है आगे कैसे बढ़ा जाए।
हम्म
दिनेश जी, आपने पहले जो शुरुआत की थी इस टॉपिक की वो बहुत ही आ, एक बेसिक पॉइंट कही थी और मुझे बहुत पसंद है। उसमें ये कहा था कि आपने हम कौन है, इसमें इसमें हम हम लोग पांच लोग आते हैं मेरे ख्याल से इस लड़ाई में। सबसे इम्पोर्टेंट है समाज, पब्लिक, हम लोग कैसे बिहेव कर रहे हैं, ठीक है, हम लोग सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो कर रहे हैं, मास्क पहन रहे हैं, हैंड वॉश कर रहे हैं, अननेसेसरी गैदरिंग अलाउ कर रहे हैं या नहीं।
हम्म हम्म
और आपने जैसे कहा सेवन परसेंट लोग इंडिया में रिसेंट स्टडी में है कि जो सारी गाइडलाइंस फॉलो करते हैं, जो कि बहुत पुअर है और उसको हमको टारगेट करना बहुत ज़रूरी है।
राइट राइट
you के में सेकेंड वेव के लॉकडाउन के बाद नेशन वाइड जो पॉलिसीज़ है पब्लिक प्लेसेस में, कम्युनल प्लेसेस में, प्राइवेट प्लेसेस में लोगों को अलाउ करने के लिए कि मिक्सअप हो सकते हो कि नहीं, वो हमको फॉलो करना है।
जी जी हम्म
जो गैदरिंग्स है वो हमको बंद करनी है।
हम्म
दूसरी इंपॉर्टेंट जगह है अपना स्कूल। आपने जैसे कहा कि अभी जो कोविड वेरिएंट जो नए हैं उनको कंसर्न ये है कि वो बच्चों को इन्फेक्ट कर सकते हैं क्या।
हम्म
सबसे पहले अपने को लड़ाई वहाँ से करनी है कि बच्चों को इन्फेक्शन ना हो, अगर हो तो उनको कैसे रिड्यूस किया जाए।
राइट राइट
तो उसके लिए स्कूल्स में क्या क्या अपन पैरामीटर्स यूज़ कर सकते हैं। जैसे जो बहुत छोटे बच्चे हैं वो मास्क तो नहीं पहन सकते, लेकिन जो सेकेंडरी स्कूल के बच्चे हैं सातवीं आठवीं से बड़े, वो शायद मास्क तो ज़रूर पहनाएंगे जब भी हम लोग स्कूल खोलेंगे।
जी ठीक है ठीक है। डॉक्टर विजय, मैं आपके पास वापस लौटता हूं। आपने एक इंपॉर्टेंट सवाल यह उठाया है कि देखिए, कल्चर आपको हर किसी में डालना पड़ेगा, जिसको कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर कहते हैं, वो बच्चा हो या बड़ा, आपको सबके अंदर ये इनकलकेट करना पड़ेगा अगर आपको बचना है तो, क्योंकि इंसान इंसान है, इंसान की जान इंसान की जान है। उसमें ये जो विभेद करते हैं आप लिंग के आधार पर और उम्र के आधार पर, वायरस अमूमन वैसा नहीं करता। और मैं डॉक्टर रवि गोडसे के पास जाना चाहता हूं, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड अपनी बात कहते हैं, बहुत सीधे सीधे तरीके से, और कई बार ऐसा है कि जो लोग हैं जिनसे चूक हुई है उनको बुरा भी लग सकता है, लेकिन अपनी बातों को इसी तरीके से वो कहते हैं और मुझे ये अदा बड़ी पसंद है उनकी। डॉक्टर रवि गोडसे, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या कोई पैटर्न वाकई नजर आ रहा है जिससे ये अब जीरो इन किया जा सके कि कौन सी पॉपुलेशन ज्यादा वल्नरेबल है, या एक बार ये उसी तरीके की एक वैज्ञानिक भ्रांति मैं कहूंगा साबित होगी जिस तरीके की कई वैज्ञानिक भ्रांतियां हमने कोविड के संदर्भ में देखा है?
किसी को अपनी अमल का हिसाब क्या देते, सवाल सारे गलत थे, जवाब क्या देते।
हम्म
मजाक से कह रहा हूँ। पहले बात तो आप कह रहे थे कि सेवन सिर्फ सेवन फीसद लोग कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर रखते हैं, मास्क डालते हैं।
हम्म
कोई मास्क के अगेंस्ट नहीं कह रहा है, मैं मास्क के अगेंस्ट नहीं कह रहा हूँ, लेकिन मेरा एक नन्हा सा सवाल है ये सारे एक्सपर्ट्स को, सबको, दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में क्या इंडियन पॉपुलेशन सत्तर फीसद मास्क पहन रही थी? नहीं, दिसंबर में भी सेवन फीसद ही मास्क पहन रही थी ना।
राइट।
तो लोगों ने एकदम बुरी तरह से मास्क पहनने के बावजूद वो लहर पूरी तरह से गई थी ना इंडिया से, दिसंबर जनवरी में ऑलमोस्ट गई थी ना।
राइट राइट,
इसका मतलब मास्क डालते रहो, लेकिन लोगों के मास्क डालने या ना डालने से उसका शायद इतना ताल्लुकात नहीं हो जितना हम समझते हैं। और लोग भी बेचारे भी परेशान हैं, चौदह महीने हो गए, हम साइंटिस्ट भी कुछ खोज निकाले ना, जेब में पैसा नहीं है, खाने को बाहर घूम रहे हैं, बच्चे हैं, काम नहीं है, और फिर लोग हम बीच बीच के एक्सपर्ट पकड़ के लोगों के पायल के गमों का इल्म नहीं, झंकार की बातें करते हो।
बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन।
मेरे ख्याल से अब लोग बहुत परेशान हो गए।
हम्म
हम उन्हें ज्यादा इल्जाम मत दे, आपने ये किया वो किया।
हम्म
हमारे लोग जो है वो है, बहुत प्यारे हैं, लेकिन जो ऐसे वो है वो बदलने वाले नहीं है, वो असरानी की तरह है।
हम्म
इतनी सारी बदलियों के बाद हम नहीं बदले, हमारे लोग ऐसे ही है। तो सेवन परसेंट पहनने के बावजूद भी वेव चला गया था ना, इसके कोई और, और, और ये जो तीसरा वेव है ना,
हम्म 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 ये ये बड़ी ये बड़ी बड़ी इंपॉर्टेंट बात आप कह रहे हैं डॉक्टर गोडसे, और ये मैं आज जब जब इस बारे में कुछ पढ़ लिख रहा था तो मेरे दिमाग में ये सवाल आया था, डॉक्टर अव्यक्त आपके पास में लेके आना चाहता हूं। ये जो हमने कहा कि हम कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर के मामले में बहुत कमजोर हैं, सही बात है, लेकिन ऐसा क्यों हुआ था कि वो वेव इतनी कम हुई थी हमारे देश में इन्हीं इन्हीं आचरणों के बावजूद कि वैज्ञानिक तक ये कहने लगे थे कि अब सेकेंड वेव का सवाल नहीं उठता?
दिनेश, आपने मुझसे क्वेश्चन पूछा है क्या?
जी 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 डॉक्टर अव्यक्त, आप ही से सवाल है, आपके पास आ रहा हूं डॉक्टर रवि गोडसे, थोड़ी देर में आ रहा हूं आपके पास।
मुझसे सवाल है। देखिए, प्राकृतिक रूप से प्राकृतिक रूप से कम क्यों हो गया था वायरस? ये पेंडेमिक्स जितने भी होते हैं आप हिस्टोरिकली देख लें तो ये इस तरह की वेव्स में ही आते हैं। Significant number of population affected होती है, फिर कुछ समय के लिए प्लेट्यू आता है, फिर डाउन होते हैं, और फिर जब सब लोग लापरवाह होते हैं फिर से आते हैं। ये तो हिस्टोरिकली वायरल वायरसेस का बिहेवियर ऐसा होता है। साथ ही साथ में कुछ एनवायरमेंटल फैक्टर्स, अननोन फैक्टर्स, इन बहुत सारे फैक्टर्स टुगेदर काम कर रहे होते हैं। हम प्रकृति के भरोसे नहीं बैठ सकते हैं ये मानकर कि ये फिर से डाउन हो जाएगा और हम अपनी तैयारियां ना करें। जो प्राकृतिक इंटरवेंशन हैं, जो गॉडली इंटरवेंशन है, वो तो अपने आप होंगे ही होंगे, लेकिन हमें ये देखना है कि हमारे लोगों को हमें कैसे बचाना है, हमारी पॉपुलेशन को कैसे बचाना है, और हमारे पास रिसोर्सेज क्या हैं।
अमेरिका जैसे देशों में रिसोर्सेज डिफरेंट हैं, भारत में रिसोर्सेज डिफरेंट हैं। हमारी स्ट्रेटेजी उस उस हिसाब से होनी चाहिए जैसे हमारी पॉपुलेशन हो और जैसे हमारे रिसोर्सेज हो, उनके अनुसार हमें बेसिक्स पर स्टिक करना बहुत जरूरी है, जिनमें जो गवर्नमेंट गाइडलाइंस हैं जो यहाँ की, जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और जो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर को प्रमोट करना बेहद जरूरी है।
हम्म, ठीक है।
Vaccination as much as possible हमें जल्दी से जल्दी जितना हमारे पास कैपेसिटी है पूरी कैपेसिटी लगाते हुए करना होगा।
नहीं तो ये तो हम ये अज्यूम करके चल रहे हैं ना डॉक्टर अग्रवाल, हम ये अज्यूम करके चल रहे हैं कि हमारे यहाँ तमाम लोग बड़ों में ज्यादातर संक्रमित हो चुके हैं, मतलब उनमें खुद ही इम्यूनिटी एक तरीके से डेवलप हो चुकी है, और या फिर उनको इंड्यूस्ड इम्यूनिटी टीके से दे दी जाएगी, बच जाएंगे बच्चे, इसलिए सबसे ज्यादा वल्नरेबल हैं।
जी
क्या ये धारणा सही है? क्या इतने भर से ये निकाल लेना कि बच्चे ही सबसे ज्यादा टारगेट पर होंगे अगली बार वायरस के, सही होगा?
देखिए, बच्चे इस बार भी काफी संख्या में संक्रमित हुए हैं। हम लोग प्रैक्टिकली देखें तो जो भी घरों में संक्रमण है इस वक्त, वहां पर बच्चे जरूर संक्रमित हैं। अलग बात यह है कि उनमें से ज्यादातर एसिम्टोमेटिक हैं या माइल्ड इन्फेक्शन है या मॉडरेट है। मैंने बहुत सारे बच्चों को इस मौसम में ट्रीट किया और इस सेकेंड फेज में जो उनके बहुत सारे फैमिलीज जुड़ी हुई थी मुझसे, उनके बच्चों को भर्ती नहीं करना पड़ा। तो ये अज्यूम करना कि इस बार बच्चे कम संक्रमित हुए, ये सही नहीं है।
ठीक है।
तीसरी वेव में बच्चे क्या ज्यादा संक्रमित होंगे ये प्रश्न नहीं है, प्रश्न ये है कि क्या ज्यादा गंभीर होंगे।
हम्म,
तो कुछ लोग जो इसको इस तरह से ले रहे हैं कि वायरस अपने आप में बदलाव कर रहा है और इस कोरिलेशन को लिया कि पहले ओल्ड एज वाले फर्स्ट वेव में ज्यादा गंभीर हुए, फिर इस एज में उनको रिलेटिवली यंग एज वाले ज्यादा गंभीर दिखे, तो उन्होंने ये सोचा कि अगली वेव में शायद बच्चे भी ज्यादा गंभीर होंगे।
ठीक जी जी
वायरसेस एक्चुअली प्लान्ड वे में म्यूटेट नहीं करते हैं, उनका जो म्यूटेशन होता है वो रैंडम होता है और अनिश्चित होता है।
जी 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 डॉक्टर रवि, मैं लगातार आपका इशारा देख रहा हूं, मैं आपके पास आता हूं।
हमें हमारी तैयारी।
डॉक्टर अव्यक्त अग्रवाल ने एक इंपॉर्टेंट बात कही है कि हर बार एक ट्रेंड देखने को मिला है। पहले जो एल्डरली पॉपुलेशन थी, उसके बाद उनके कदरन तुलनात्मक रूप से अगर आप देखेंगे तो यंग पॉपुलेशन, इस बार इसलिए अंदाजा लगाया जा रहा है। लेकिन डॉक्टर राजू व्यास, अपनी एक अपना एक कौतूहल लेकर आपके पास आ रहा हूं। डॉक्टर अग्रवाल से दो सवाल इसलिए क्योंकि बच्चों को टारगेट पर कहा जा रहा है, तो इसलिए उनसे दो सवाल लेने जरूरी थे।
न्यूज टॉप नाइन रोज सुबह सात बजे और शाम सात बजे सिर्फ TV nine Bharatvarsh पर।